Hello friends, welcome to Sinha cuisine. Sinha cuisine में आप सबका स्वागत है। चलिए आज हम एक नया रेसिपी बनाएंगे जो है peas pulao. तो peas pulao हम कैसे बनाते हैं चलिए हम देख लेते हैं। peas pulao बनाने के लिए पहले हम चावल ले लेंगे। ये है देहरादून राइस। इसे मैंने अच्छी तरह से धो के एक प्लेट में सुखा दी। ये बिल्कुल सूख जाएगा इसका पानी। इसे बीच बीच में ऐसे हिलाते रहिएगा तो इसके बाद इसका पानी हम बिल्कुल सुखा देंगे। अब एक कढ़ाई ले लेंगे, इसमें हम तेल डालेंगे। छोटे कटोरी, एक कटोरी हम तेल डालेंगे। इसमें थोड़ा ज़्यादा ही तेल लगता है। अब ये तेल गरम होने दीजिए, फिर हम देख लेंगे कि हमें और क्या-क्या चाहिए। तो चलिए तेल गरम हो तो इसमें चार प्याज मैंने छोटे-छोटे टुकड़े में काट के रखी हूँ। यह है अदरक लहसुन जो मैंने कद्दूकस करके रखी हूँ। यह है मटर, एक कटोरी मटर लेंगे हम। इसके बाद हम लेंगे दो तेज पत्ता, एक इंच दालचीनी, लौंग और चार छोटे इलायची। इसको हम तेल गरम होने के बाद तेल में इसे हम डालेंगे। चलिए देखते हैं हमारा तेल गरम हुआ कि नहीं। अभी तेल गरम हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे तेज पत्ता। तेज पत्ता डालने के बाद इसमें हम डालेंगे दालचीनी, फिर डालेंगे छोटी इलायची और लौंग। इसे थोड़ा हम फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद इसमें हम डालेंगे प्याज। सारे प्याज को डाल के मैंने इसे अच्छी तरह से भूनना है। भी भूनने ये सुनहरी होने तक ऐसे हम भूनेंगे। देखिए ये सुनहरी हो चुका। अभी देखिए इसमें कलर आ चुका है। अब इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन और प्याज जो कद्दूकस कर रखे रखी थी वो वाला मैंने इसमें डाल दिया। एक प्याज को मैंने कद्दूकस किया हुआ है, पाँच छः कली लहसुन के और एक टुकड़ा अदरक। इसे मैं प्याज के साथ अच्छे से फ्राई करूँगी। देखिए लहसुन अदरक ये अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे जीरा पाउडर और धनिया पाउडर एक एक चम्मच हम ले लेंगे, फिर इसमें हम उसे डालेंगे। देखिए, चलिए हम हम डालते हैं। ये है एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर, इसे हम इसमें डाल देंगे। फिर इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। इसे अच्छे से मिलाएंगे। देखिए कितना सुंदर खुशबू आ रहा है इसका। अब उस कटोरी में थोड़ा सा पानी लेके वो पानी इसमें हम डाल देंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा सा ही पानी इसमें हम डालेंगे। पानी डाल के इसे थोड़ा सा हम अच्छे तरह से मिलाएंगे। देखिए, इसे हम मिला लेंगे। इसके बाद इसमें हम डालेंगे गरम मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। फिर इसे हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। ये प्याज जब तक अच्छी तरह से मसाले में भून जाएगा, देखिए इसमें हम अभी स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालने के बाद इसे फिर से हम मिला लेंगे अच्छी तरह से। देखिए अब ये मसाला भून चुका है, तेल देखिए ऊपर आ चुका है। अब हम इसमें चावल को डाल देंगे। मैं यहाँ पर डेढ़ कटोरी चावल ली हूँ। डेढ़ कटोरी चावल ली हूँ तो इसका डबल हम पानी डालेंगे, मतलब तीन कटोरी हम इसमें पानी डालेंगे। चावल को धीरे-धीरे इसके साथ भूनिएगा, नहीं तो चावल टूट जाएगा। मसाले में चावल को अच्छी तरह से हम भून लेंगे। और चावल जितना आप नापिएगा उसके डबल आप पानी इसमें डालिए। जैसे मैंने यहाँ पर डेढ़ कटोरी चावल लिया है तो तीन कटोरी डालूंगी, लेकिन थोड़ा सा तीन कटोरी से थोड़ा सा कम डालूंगी तो चावल खिला खिला रहेगा। देखिए अच्छे से हम मसाले में चावल को भून लेंगे। थोड़ा हल्के हाथों से इसे हिलाइएगा। अभी ये चावल भून चुका है। अब इसमें हम पानी डालेंगे नाप के। देखिए अभी हम इसमें पानी डालेंगे।
एक कटोरी पानी मैंने डाल दी और एक कटोरी पानी डालूँगी, दो कटोरी हुआ। अभी हम तीन कटोरी पूरा नहीं डालेंगे, देखिए इतना थोड़ा सा खाली रहेगा, इतना ही हम पानी डाल देंगे। इसके बाद इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसमें हम जो मटर है, मटर को इसमें हम डाल देंगे। मटर को डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से फिर मिला लेंगे। देखिए अब इसमें हम थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, क्योंकि मसाले में मैंने थोड़ा सा नमक दिए थी, तो आप थोड़ा सा देख के डालिएगा। मैंने थोड़ा सा ही नमक दिए हैं, आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालिए। अब मैं इसके ढक्कन लगा के पाँच मिनट के लिए रख दूँगी। चलिए पाँच मिनट हो चुका। देखिए चावल कितना सुंदर खिला खुला है। ये बिल्कुल देखिए इसका पानी बिल्कुल सूख गया है। देखिए ऐसे आप इसे पलट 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 दीजिए। देखिए कितना सुंदर खिला हुआ है। चलिए अभी हम इसे निकालते हैं। देखिए इसे थोड़ा सा हिला दीजिएगा, नीचे का ये जो चावल है थोड़ा सा ऊपर नीचे कर दीजिए, फिर इसे आप निकाल लीजिए। देखिए हम निकाल रहे हैं इसे पानी। कितना चावल देखिए कितना सुंदर से खिला खिला हुआ लग रहा है। तो फ्रेंड्स हो चुका हमारा peas pulao. तो आपको ये पुलाव कैसे लगा आप ज़रूर बताइए। इसे हम रायते के साथ खाएंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। ये थोड़ा सा डिफरेंट है पुलाव, आप ज़रूर बना के खाइए और मुझे ज़रूर बताइए कमेंट्स करके। Okay, thanks for watching. Like and comments and please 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 subscribe my channel.